अगर आप एम एस एक्सेल में ऑटो फ्लैश फिल ऑप्शन को इनेबल या डिसेबल करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप ऑटो फ्लैश फिल ऑप्शन को इनेबल या डिसेबल कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि ऑटो फ्लैश फिल ऑप्शन क्या होता है। जो वर्कबुक मैंने अभी यहाँ पर ओपन की है, इसमें आप देख रहे हैं कि बी सेल में एम्प्लॉय का फुल नेम लिखा है। अगर आप इसमें से फर्स्ट नेम और लास्ट नेम अलग-अलग निकालना चाहते हैं तो ऑटो फ्लैश फिल ऑप्शन को यूज करने के लिए आपको क्या करना होता है, यहाँ पर पहले एक सेल में उस डाटा को लिखना होता है जो भी डाटा आप auto fill ऑप्शन से निकालना चाहते हैं। जैसे मैं यहाँ पर फर्स्ट नेम लिख रहा हूँ, जब मैं सेकंड सेल के लिए नाम को लिखना स्टार्ट करूंगा तो आप देखोगे कि इस तरीके से यहाँ पर एक लिस्ट आपको दिखाई देगी जो बाकी सेल्स के फर्स्ट नेम को ये निकाल के दे रहा है। इसको हम बोलते हैं auto fill ऑप्शन। जब इतना लिखने के बाद आपको सारे नाम दिखाई दे रहे हैं, आप इनको रखना चाहते हैं, जैसे आप एंटर प्रेस करेंगे तो सारे नाम ऑटोमेटिक फिल हो जाएंगे। इसको बोलते हैं ऑटो फ्लैश फिल ऑप्शन। अगर इस प्रकार आपको ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा है और आप इस ऑटो फ्लैश फिल ऑप्शन को इनेबल करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर फाइल ऑप्शन पर जाना है। इसके बाद आपको यहाँ पर ऑप्शंस ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद एक्सेल ऑप्शंस के इस मेन्यू में आपको यहाँ पर एडवांस्ड ऑप्शन पे जाना है। जब आप एडवांस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके की स्क्रीन आपके सामने आएगी। यहाँ पर आप देख रहे हैं इधर एक ऑप्शन है ऑटोमेटिकली फ्लैश फिल। अगर इस ऑप्शन पर टिक लगा हुआ है तो auto flash fill option enable है। अगर आप इसको डिसेबल करना चाहते हैं तो यहाँ से टिक हटा सकते हैं और इनेबल रखना चाहते हैं तो इस पर टिक लगा सकते हैं। इसके बाद आपको ओके पर क्लिक करना है। अगर आपने ऑटो फ्लैश फिल ऑप्शन को इनेबल किया होगा तो आप जैसी अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसको यूज करना स्टार्ट करेंगे। जैसे मैं यहाँ पर लास्ट नेम निकालना चाह रहा हूँ, मैंने एक सेल में लास्ट नेम लिख दिया है, दूसरे में जैसे ही लिखना स्टार्ट करूंगा तो यहाँ पर सभी के लास्ट नेम मेरे को इस तरीके से लिस्ट में दिखाई देंगे। अगर मेरे को इन्हीं के साथ कंटिन्यू करना है तो मेरे को यहाँ पर एंटर प्रेस करना है। इस प्रकार सभी सेल्स में ऑटो फ्लैश फिल के थ्रू जो भी हम डाटा निकालना चाह रहे हैं वो यहाँ पर फिल हो जाएगा। सो, इस प्रकार आप एम एस एक्सेल में ऑटो फ्लैश फिल ऑप्शन को इनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। अगर आज की ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ साथ वीडियो का फीडबैक कमेंट सेक्शन में जरूर दें। यदि आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस तरह की और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं, सो that जब भी मैं अपने इस चैनल पर न्यू वीडियो डालूंगा उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलेगी। और मैं मिलता हूं ऐसी ही किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।